हेलो प्यारे बच्चों, आज मैं आई हूँ आपके लिए एक और नई कहानी लेकर, जो होगी हिंदी और इंग्लिश दोनों में, जिसे सुनकर आपको अच्छी अच्छी शिक्षा मिलेगी। तो आइए चलिए देखते हैं कि आज की हमारी नई स्टोरी कौन सी है। आज की हमारी स्टोरी का नाम है The Lion and the Mouse. ये कहानी भी आपने ज़रूर सुनी होगी, और नहीं सुनी है तो चलिए सुन लेते हैं, और अगर सुनी है तो दोबारा से सुन लीजिए। Once a lion was sleeping under a tree in a forest. A mouse who lived nearby jumped over the body of the lion. The lion was disturbed and woke up. He got very angry. He caught the mouse under his paw and wanted to kill him. The mouse requested the lion to spare the life and promised to help him one day. The lion took pity on him and spread, spread his life. One day the lion was caught, he, uh, caught in a hunter's net. He tried his best to set himself free, but all his efforts failed. He started roaring. The mouse heard his roar and come to help him. He started cutting the ropes of the net with his strong and sharp teeth. The lion was set free very soon. He thanked the mouse for his help. Moral: do good, have good. Disturbed मतलब तंग किया, शार्प मतलब तेज, शार्प मतलब तेज, टू स्पेयर मतलब छोड़ना। आज की हमारी यह प्यारी सी छोटी सी एक लॉयन और माउस की स्टोरी थी। अब हम इसे हिंदी में समझ लेते हैं। एक बार की बात है, एक शेर जो जंगल का राजा होता है वह सो रहा होता है एक पेड़ के नीचे जंगल में। तभी वहाँ से एक माउस चूहा गुजरता है और वह उधर ही आसपास रहता है और वह लॉयन के ऊपर इधर उधर जंप करने लगता है। जब वह लॉयन सो रहा होता है तब उसकी बॉडी के ऊपर। इससे क्या होता है, लॉयन डिस्टर्ब हो जाता है, उसकी नींद खुल जाती है, वह जाग जाता है और वह बहुत गुस्सा होता है और वह उसे पकड़ लेता है अपने पाँव मतलब पंजों में और उसे मारने लगता है। तभी माउस क्या करता है, उससे रिक्वेस्ट करता है कि लॉयन प्लीज़ मुझे छोड़ दीजिए, स्पेयर मतलब छोड़ दी, स्पेयर मतलब छोड़ना, मुझे छोड़ दीजिए, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि कभी ना कभी एक दिन मैं आपके काम आऊँगा, लॉयन उसके, लॉयन को उसके ऊपर क्या आ जाती है? दया। वह उसके ऊपर दया करता है और उसे स्पेयर्ड मतलब छोड़ देता है। और फिर एक दिन क्या होता है, एक शिकारी जंगल में आता है, हंटर मतलब शिकारी, और वह उस लॉयन को अपने जाल में फंस पकड़ लेता है। और वह लॉयन बहुत कोशिश करता है अपने आप को छुड़ाने की, पर वह उससे कई कोशिशों के बाद भी वह उसमें फेल हो जाता है, वह बाहर नहीं आ पाता है और वह ज़ोर ज़ोर से दहाड़ने लगता है। तो माउस जो उसकी दहाड़ सुनता है और वह उसकी मदद के लिए आता है और फिर वह स्टार्ट करता है कटिंग रोप्स मतलब रस्सी को उसके जाल को काटने काटने के लिए कोशिश करता है। और वह जल्दी जल्दी ही उसकी जो जाल जाल रहता है शेर का, जिसमें वह फंसा हुआ रहता है, वह चूहा उसके जाल को काट देता है अपने नुकीले दांतों से, क्योंकि चूहे के दांत बहुत नुकीले होते हैं, वह उससे कुछ भी काट सकता है। इसलिए वह जल्दी से ही उसको जो लॉयन रहता है उसको फ्री कर देता है। और उसके बाद वह आजा, चूहा जो है वह उसके जाल को काट देता है और वह शेर आज़ाद हो जाता है। और फिर उसके बाद वह जो लॉयन है वह उसका धन्यवाद करता है कि तुम्हारी वजह से मेरी जान बच गई। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिली कि यदि हम अच्छा करेंगे तो हमारे साथ हमेशा अच्छा ही होगा। इसलिए हमें हमेशा सभी की मदद करना चाहिए ताकि वक्त आने पर सभी हमारे काम आ सकें। ठीक है, तो कितनी अच्छी सीख थी इसमें कहानी में और कितनी अच्छी कहानी है। तो इसी तरह से मेरी प्यारी प्यारी kahaniyan सुनते रहिए, अच्छी अच्छी सीखते लेते रहिए, अपने स्कूल में सुनाइए, अपने घर में सुनाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय दोस्तों।